ऑली उच में कई अभीनेतरी आती हैं कई जोती हैं कई नाम कमाती हैं जो कई गुपनाम हो जोती ही लेकिन इक ऐसी अभिनेत्री जो सल्मान खान की नौकर बनी थी लेकिनballs उस नॉपेराणी का कि बार्ध का पुराणि का इत्राक्टव था कि सब का उस अभिनेत्री पर देल आ गया और वह उस ने नाथ कमाया लेकिन उनकी जिंद्रिकी में उनके साथ इतना बुरा हुआ कि आपको मता दे वो आज उक सिंगल मदल है और अपने बच्छों का पालन पोशन बुस्त ही मुश्किल से कर दे हैं यहां यहां बात हो रही है हम आपके है कौन की नौकरानी जिनका नाम था चमेली लेकिन उनका लेकिन आपको बताने इनके श्रादी लक्ष्मी कान से हुई कौन नहीं जौन का लक्ष्मी काम है के तुनी फेलियर की मदर से उसके बाद इनकी बीवी और बच्चे को दर दर नाव कुषंदीगी जिनी हुए स्वागत आपका हमारी चैनल नाइस नाइन्यूस नौने पाफरिसे में आपके साथ साथ का तो इस खास प्रोग्राम में देखी उस घुमनाम अभी नीजरी की कहान जिसको आज भी आप उसी किर्दार से याद रखते हैं नौकरानी की किर्दार से 1994 में रिलीज हुई फिल्म हम आपके है कौन बॉलिवुड की सबसे यादगार फिल्मों में इस एक हैं क्यूंकि इसकी कहानी और इसके गाने आज भी सबकी जुबां पर है जी हाँ यहाँ पर सल्मान खान और मादूरी दिक्षित ने अपनी प्यार की केमिस्ट्रि से सबका दिल जीत लिया था वही इस फिल्म के हरे किर्दार ने दर्शकों के दिल में अपने लिए खाल जगा बनाई और वहीं इनी मेंस एक किरदार था चमेली का अज़ी हाँ वैसे यू तो वो हाउस हेलपर होती है लेकिन घर वाले उनको अपने घर के सदसे की तरह ही मानते हैं वहीं चमेली नोकरानी का किरदार में इस फिल्म का सबसे यादगार किरदार था लोग आज भी अगर इस किरदार में चमेली को देखते हैं तो वो याद करते ही हैं क्योंकि चमेली एक घर के सदसे की तरह थी लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्म में चमेली का किरदार निभाने वाली अभीनेटरी आज कहां है क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं जी हाँ क्या इनके जिनी आज भी उतनी असान है जो पहले थी बता दे हम आपके है कॉन में चमेली नोकुरानी का किरदान निभाने वाली अधाकारा का असली नाम है प्रियारून जी हाँ आपको बता दे इनका जनम सतरागस 1967 में कोलापूर में हुआ वही इनों ने अपनी पठाई भी यही से पूरी की क्योंकि इनका जनम कोलापूर में हुआ था वही आपको बता दे कि इनोंने अपने करियर के शुरुआत 1988 में आई फिल्म अश्रही बनवा बनी से की वहीं बता दे कि इन्होंने अपने आक्टिंग के शुरुआत थेटर से की थी वहीं बॉलेवुद में इन्होंने एंट्री की दिदार फिल्म से आपको बताने बॉलेवुद से पहले ये एक से गुजराती फिल्में कर चुकी थी और वहां की मेंच लीड अक्टिंग ती वहीं आपको बतादे कि जब उन्होंने बॉलेवुद मैंच्री की कि अपको बॉलेवुद में ने इन्होंने जब अदस्तादकारी दिखाई की जिसके बाद आज इन्हें सब जानते हैं और इनको किसी किसी भी पहचान की जरूरत ही नहीं है किसी पहचांद की मोतार शोय है और क्या करते है कोई नहीं जानता वह इस बटादे आपको बार्बियूट के यजुन अपना दमदार अभिने की शाप छोड़ी बता दे आरुन प्रिया उन्हीं की पत्नी थी वहीजु सुन्नी में आया था एक बार कि आक्ट्वा लक्ष्मिकान बेडी की पत्नी के साथ छेड़चाड़ की एक घड़ना हुई थी जी हाँ खबरों के मुताबिक पता चला था कि आक्टर लक्ष्मीकार ब्रेडे की पतनी यानि कारुन प्रिया जो की एक मराथी फिल्मों की एक ख्यात कलाकार हैं उनके साथ में सिनेमा थेटर में कथित तौर पर छेट चाड़ हुई इस मामले में पुलीस ने तवरित कारवाई करते हुए एक शक्स को अपनी हिरासत में लिया था सुत्रोब में मिली जानकारी के मताबिक पता चला था कि मराथी आक्टर वाइफ प्रिया ब्रेडे अपनी बेटी के साथ शनिवार को थाने के एक थेटर में फिल्म देखने कई टीम जिसी दोरान बोड़ी वली कार रहने वाला अरोपी सुनील जानी अपने तीन दोस्तों के साथ शराब की नशे में मूवी देखते पहुँचा सुनील अक्टरस के बगल वाली सीप बैठा था जैसे ही शो साथ हुआ सुनील ने अक्टरस के साथ 6 चार शुरू करती प्रिया ने इसका विरोध किया तो अरोपी कुछ देर के लिए रूखा और फिर उनसे 6 चार करने लगा इसके बाद एक्टरस की शिकायत पर पूलीस ने आईपीसी की धारा 354 और 509 में केस दर्शकर उसे अरेक्स्ट कर लिया था इसके बाद अरुन प्रिया ने बहुत जादा स्तुर्किया बटोली थी आपको बताते कि अरुन प्रिया ने सरयाम उस शक्स को थपड़ भी लगा अज़र 4 औरश लकष्मी कानस का एक अंभीर बीमारे के कारन नधन हो गया ता लकष्मी कानस की फैमली की बात करें तो उन्होंने पहली शादी रूही नाम की एक लड़की सीखित ही कुछ वगत बात दौनों अलग हो गए थे लक्ष्मी कान तिसके बास फिल्म हम आपके है प्रिया आरुन को देट करने लगे थे वहीं साल 1998 में लक्षमी कांत ब्रेडे ने प्रिया से शादी की दोनों के बच्चे सवान दंदी और अभीने हुए थे अपने बेचे का नाम अभीने आर्ट्स का प्रोडक्शन हाउस खोला था लक्षमी कांत बेडे चॉल में पाले बड़े थे वो बेहद मिजल क्लास परिवार से तालोग रखते थे बॉलिवुड से पहले वो मराथी साथिया संग प्रोडक्शन हाउस से जुड़े हो थे करियर कि शुरात में उन्होंने साइज रोल के थे वहीं आपको बता दे अपनी पत्नी आरुन प्रिया से बहुत प्यार करते थे लेकिन जब उनका दिहांत हुआ तो आरुन प्रिया पूरिया के लिए रहे गई और उन्होंने अपने बच्चों का के लिए ही पालन कोशन की अब कि उनके पास खाने तक के पैसे नहीं थे क्योंकि आरुन प्रिया के आगे पीछे कोई नहीं था बताने आरुन प्रिया ने अपने बच्चों को बहुत आगे बढ़ा पती के देहान के बाद वो बिल्कुल अखी नहीं थी उनके आगे पीछे कोई नहीं था जी हां अरुन प्रिया अच्छे परिवार से बिलॉंग करती थी जहां उनके पती अपनी महनत से उन्होंने बॉलिवुड से लेकर मराथी फिल्मों में नाम बनाया ये लता अरुन की ब दस्टी की आज भी अच्छी कलाकार हैं लेकिन एक वक्त वो था जब पती की देथ के बाद ये अखेली पड़ गई थी इनका कहना था कि मेरे पती के जौने के बाद लोगों ने मुझे बहुत तरह की बुरी नज़रे रखी मेरे उपर बुरी नज़रे थी मैं अखेली वर ही मैंने अपना होसला दिखाया मेरे उपर बहुत तरहा की इलजाम लगाए गए कि मेरा किसी के साथ आफेर है और मैं इन खबरों से हमेशा दूर रहना ही पसंद करती थी क्यूंकि मैं एक एक एक्ट्रेस की बेटी ती जी हां मैं लता आरून की बेटी थी मैं नहीं बाद है बीच में उनके बीच साथ बहुत से मुश्किले आई लेकिन एड़ आज वो खुछ है उनके बच्चे भी इतने बड़े हो चुके हैं कि वो खुद का मापा आपको बताते अरूंतिया टॉप की अभी नहीं थी है वो एक्ट्रेस श्री हां उनकी माता जी भी आक्र जानकारी अची लगी हो तो चानल को सब्सक्राइब करें और दाल आइकन बाना ना भूलें धन्यता